कि हैं एक अग्या करते हैं अब दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्व चनल में जिसका नाम है यूपी बलोग श्टड़ी दोस्तों आज मैं आप लोग लेकर काया हूं यह भी कॉम सेकंड एर के कॉश्ट अकॉंटिंग के पेपर के सम्बंदित वीडियो है दोस्त आपके बहुत अच्छे मार्स आएंगे और अगर आपने साल बार किसी कारणा से त्यारी नहीं कर वाएं तो आप दोस्तों अगर इस वीडियो को देखेंगे और आपने एक हपते भी इस वीडियो को देखकर अच्छे से थोड़ा से पढ़कर समझ लिया तो मैं उमीद करत आपका तो इसमें आपको सत्रा मार्क्स लाने पड़ते हैं कम से कम पास करने के लिए तो आपका पास तो आप 100% हो जाएंगे तो मेरी गारेंटी इस पर आपने वीडियो देखा है और हो सकता है कि आप बहुत अच्छे मार्स लेकर आप ला सकते हैं ठीके दोस्तों तो या आपको देखने को मिलते हैं लगुत्री के जिसमें आपको 10 प्रेशन करने पड़ते हैं लगुत्री ठीक है दोस्तों और इसके लावा जो लॉंग कुश्चन होता है यानि कि दीर गुत्री पर उसमें आपको चार कुश्चन दिये जाते हैं जिसमें कि आपको दो प्रेशन कर दोस्ते हाँ पर जो मोज्ट इंप्रटन कोश्टन है वह मैं आपके लिए यह फ़िये उनिवरस्टी जहासी के स्टूडेंट के लिए और लेकिन आप किसी भी मध्युर्स्टी से हो दोस्तों अगर आपका कोस्चन कुछ आइसा आपकी भी उनिवरस्टी में कुछ कुछ तो इस लिए आप चाहें तो आप इससे भी देख कर सकते हैं आपका अगर मतलब कहो लेकर यह में जो इस पेसल वीडियो बनाया वो बुंदेर खंड इंडि जहांसी के स्टूडेंस के लिए बना वुए ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले आपको सामने दोस्तों लगूत्री प्रीषैना आएंगे दस प्रेस्ने मैंने आपके लिए लागूत्री लिए हुए हैं और उसके लावा दो प्रावा प्रेस्ने को नभू लीएन इसामने लिए साथने नमर लेकिनि साथना आई तो क्योंकि वो जब से क्लिक क्लिक लिया हुआ है फोटो का उसमें साथ नंबर पढ़ा हुआ लेकिन आपका यह पहला प्रेशन ठीक है दोस्तों चलिए सुरू करते हैं पहला प्रेशन आपके सामने हैं तो यहां पर दोस्तों आपको इस तरीके से फॉर्मेट बना लेना है यानि कि इसका वित्ती लिखंकन कॉलम अलग बनाना है और हम लोग दोस्तों इसको याद करेंगे बहुत एच्छी ट्रिक है आपको इस तरीके से याद करना है ऐसा नहीं कि आपको वित्ती लिखंकन को साथ साथ पढ़ना है इससे क्या होता है क्योंकि दोस्तों जब हम किसी चीज में अंतर सपश सकरात्मक्ता दिखाई गए तो दूसरे में नकरात्मक्ता दिखाई जाती है ऐसा आपको आपने देखा होगा अकसर और चलिए हम सुरू करते हैं फिर आपको समझ में आ जाएगा तो पहले नंबर आपके सामने है वित्ती लिखंकन का तो इसमें विवसाइस सम्बंदित आ आपके और लागत लिखंकन की तीसरा पॉएंट है इसमें लागत न्यंतरन पर अधिक द्यान दिया जाता है चाही तक यहां पर सब्सक्स tysिया हुई है एक साथ पढ़ने से और चौथा नमबर आपका दिया हुआ है इसमें लेखों के अधी प्राया एक वर्सकी होती है और जो लागत लिखांकन है इसमें रिपोर्ट किया हुदी कोई निश्चित नहीं होती है ठीक है दोस्तों और पांच्वां आपका हैगा वित्ती लागत कराना होता है और यह लागत लेखांकन का उद्यास प्रबंद को को सुचनाय उपलब्द कराना होता ठीक दोस्तों आगे चलते हैं हम लोग क्योंकि हम ज्यादा तोड़ा से वेट नहीं कर सकते वीडियो फिर बहुत ज्यादा लंबा हो आप आसानी समझ भीए और आपको सामने है अगर लगू तरीका वह हैगा मसीन गंटा-दर की गंड़ना कैसे की जाती है हाव इच मसीन आवर रेट कंप्यूटेट ठीक है तो मसीन गंटा-दर की गंड़ना करते समय निमने बाते विचालनी है तो आपके सामने पहला दोस्तों दिया हुआ है पाइडिंग आपक आप जितना अच्छे कापी में लिख कर आएंगे ना जितना साफ सफाई का ध्यान देंगे अगर आप मेरे अजाब से अगर आपको पांच मेंच का काम करना आप चारफ मेंच का काम कर गया है लेकिन आप सफाई जाब सब्सक्राइब की बकाइदा हैडिंग डालके के मइं माह एक वर्स या कोई अन्हों सकती है जो अवधी गणना करने के लिए तैक की जाती है उसे अधार अवधी के बाद मसीन घंटा दर की गणना करने के लिए उसी अवधी के अंतरगत किये गए वय एवं उपरी वय उपर विचार किये जाता है ठीक है दोस्तों और दूसरी आपकी हेडिंग है विभागी उपरी वय डिपार्टमेंटल ऑवर हैट्स तो जिस विभाग से संबंदित मसीन घंटा दर ग्याद करनी होती है केवल उसी विभाग के उपर कर ग्याद किया जाता है तथा अन्य विभाग के उपरी वय उसे कोई संबंद नहीं होता ठीक है तो मसीन के कार घंटे मसीन आवर्स ऑप दा मसीन आधार अवधी के अंतरगत मसीन के कार रिसील घंटों की संख्या ग्याद करनी चाहिए मसीन के कार रिसील घंटों की संख्या यानि की effective working hours की संख्या ग्याद करते समय कोल कार कारी मसीन घंतों की संक्या से कार सीर घंतों की साधरन हानी यानि की normal loss of working hours घटा देनी चाहिए ठीक है तुस्तों आगे चलते हैं अगली एडिंग है आपकी चाहती नंबर के हैं जो कि है मसीनों की संक्या नमबर ओफ मसीन जिस विवाग की मसीन घंटा दर जadow करनी ए उस विवाग में इस्थापितकुल मशीनों की संख्या घ्यात करनी चाहिए ठीक है दूस्तो ऑफ पांच भीडिंग है आपकी वेव की संख्या monuments Passion of Expense ठीक है दोस्तो अप प्रतफिचस्ल, बाढ़ते हैं पहला है दोस्तों इसको हम बोलते है फिक्स एक्समेंसेज और चार्जेश टीक है दोस्तों और दूसरा है परिवरतन सील यानि कि वैरियेवल एक्समेंसेज और मसीन इस दोनों में से कुछ भी कह सकते हैं और इसमें आगया आपका छटमी है जो आपकी वैयों का विभाजन कि पॉर्षन मेंट और एक्समेंसेज टीक है तो व्यों को विभाजन करने का निमने लिखें अधार है यहां पर आपको इस तरी के इस फॉर्मल बना लिना है दोस्तों और जिस तरी का लग अलग कॉलम जैसे कि इस थाईवे यहां पर पहले दिया हुआ है यहां पर दिया ह करना पड़ेगा ठीक है तो हम कर लेते हैं तो इसमें आपका जो वित्रान का अधार है इस पर दिया हुए पिरतेक मसीन द्वारा घेरी गई जगह या चेत्रिपल के अनुपात में ठीक है दोस्तों और दूसरी पॉइंट है प्रिकास एवं ताप पिरतेक मसीन पर लगे प्रवेच्छन एवं प्रबंध व्याय भूर में प्रवेच्छक या प्रभं प्रवंदक द्वारा पिरतेक मसीन पर दिये गए समय के अनुपात जेत्ते हैं अगला पॉइंट है आपका बीमा मूल लेकर नुपात में ठीक है दोस्तों और पांच में काल्यान की मसीनों पर के लिए अलग-अलग दिये जा कहे होते हैं ठीक है तो इसमें आपके सामने आगया परिवर्तन सील्वे इसका भी फॉर्मिट आप कोशी तरीकी से बनाना अलग-अलग कॉलम में वित्रन का अधार अलग लिखना है और इसका पहला पॉइंट है जो परिवर्तन सील्वे का वह भवन का राज ठीक है तो इसमें आपका वित्रन का जो अधार दिया हुआ है उसको पढ़ लेते हैं पिर तेग मसीन के द्वारा जगय घ्री कई के अनुपात में यह दूस्तों यह भवन के रास के लिए था और दूसरा है मसीन एवं यंत्र का रास मसीन के अनुपात में ठ प्रतिक मसीन के द्वारा जगय घ्री गई के अनुपात में ठीक है आपका मसीन की मरमत मसीन के मूल्यों के अनुपात में अब आगे आपके पढ़ लेते हैं हम लोग मसीन घंटा दर तो मसीन आवर रेट पढ़ते हैं इसको मसीन पर किये गए विभिन इस्थाई व्याद कर प्रतिक गंटा दर जोड़कर मसीन घंटा दर ग्याद कर लिया है तो अगर आपके सामने इसका को सकता है अगर लॉंग में भी आ सकता है आपका सौट में आ सकता है लेकर आप सौट में आ सकता है है अगर आप सकता है तो आप संट कर सकते हैं यहां पर प्राख न नंबर नहीं बताउंगा अपके यहां पर तो यहां रहता हैं खता हुत होते हैं आपको बता दूँड़ा चलेगा पर किसे कहते हैं What is Operating Costing Method परिचालन लागत विधी का अर्थेवं परिवासा Meaning and Definition of Operating Costing किसी सेवा की रचना करना तथा उसे प्रदान करना की लागत संचालन लागत कहलाती है इस लागत विधी का प्रियोग उन संस्ताओं के द्वारा किया जाता है जो वर्ष्थों का उत्पादन नहीं करते हैं बलकि सेवाएं प्रदान करते हैं इस विधी को वहाँ भी लागू किया जा सकता है जहां सेवाएं पूर्णतया प्रमापित नहीं होती है लेकिन उसको ऐसा समझना ही सुविधाजनक रहता है लागत निर्धारित की इस विधी के अंतरगत प्रदान की गई सेवा की प्रती इकाई का निर्धारन किया जाता है इसलिए इस लागत विधी को निर्धारन लागत विधी भी कहते हैं प्रदान की गई सेवाएं आंतरिक एवं बाहे हो सकती है जब सिवाएं कार खाने में ही अंतह विभागी आधार पर प्रिदान करनी होती है तो उन्हें विभागी सिवाएं कहा जाता है जब सिवाएं बाहरी व्यक्तियों को प्रिदान की जाती है तो उन्हें बाहर सिवाएं कहा जाता है एक सिवा आंतरिक हो या बाहर प्रिदान करन करने की लागत से है ये बोला गया है Chartered Institute of Accountants England के द्वारा ठीक है दुस्तों ये बोला गया है परिचालन लागत का अर्थ सेवा प्रदान करने की लागत से ठीक है थीक है ठीक है तो इस पष्ट समझाए गया अगर आप इसको चाहें तो प्रचालन लागत का पढ़ लेते हैं जो वहाँ न चलने पर भी होती है ठीकिक दोस्तों यहां पर चालन लागत से आसा ऐसी लागतों से लगाया जाता है जो कि तो होती है ठीक है दूसरा पॉइंट है इस्थाई लागतों के उधारना है गैरेज गार किराया गाड़ी भीमा लाइसे फीस और सब्सक्राइब कर ठीक है दोस्तों और परीचालन लागतों के उधारना है डीजल पेट्रोल तेल ग्रीज चालको का चालको एवम रॉम कंडेक्ट किया जाता है दूसरे सब्दों में ठेके पर जितना कार हो चुका है उनमें से इंजिनिरों या सिल्प कारों ने कितना कार जाज कर प्रिमालित किया है उससे ही प्रिमालित कार कहते हैं अपूर्ण ठेके की दसा में ठेके पर जितना कार हो चुका है उसकी जाज सिल्प कारों इंजिनियरों द्वारा कर आई जाती है यदि ये परिच्छत ठेक्ड को ठेके की सर्तों के अनुसार, कार रिक को ठीक पाते हैं तो तो वे ठेकेदार को उतने इस कारा का प्रमाल पत्र दे देते हैं जितने कार्ड को उन्होंने जाच के दौरान ठीक फाया ठीक है? दोस्तोग और प्रंध चार अधिकतर प्राप्ट धन यानि कि कैस रिसीड चेह से अधिक होता है ठीके दोस्तोग यदि प्राप्त धन का मालूम है और upload कार कि प्राप्त हुआ है मालूम है तो प्रमाराइइ Bunny कार की रकम निम्निप्रकार ग्याद करेंगे इसका का फार्मूला यहां दिया हुआ आप लोग याद रख लिए कि इसको प्रमालित कार बराबर प्राप्त धन इन टू हंड़ेट अपाउन प्रमालित कार पर प्राप्त धन का प्रितिसर ठीक है दोस्तों आगे चलते हैं तो दोस्तों आपका अगला प्रेस्ट जो है का वह एकर गइंड़ किया है इन दोनों में अन्तर बताईए क कोष्ट है सेंटेंज एन प्रॉफिट चैन्टल डिफ्रैंस बिट्वीट्वीन कोष्टेंड चैंड प्र फेट узills तो यह एकर लागत केंदर को पढ़ लिते हैं हम लोग लागत केंद्र किशी गतिविदी अथोpse त्ऩ से चोटा भाग है जिसके संदर्व में लागत एकत्रित की जाती है सामानता विभाग लागत केंद्र होते हैं लेकिन कुछ मामलों में एक ही विभाग में अनेक लागत केंद्र हो सकते हैं ये लागत केंद्र विभाग अत्वा किसी संगठन के उपववाग होते हैं जिनके सं संदर्ब में लागते लागत निधारन एवं नियंत्रन हेतु एकत्रित की जाती है ठीक दोस्तों अगला है आपका लाब केंद्र प्रॉफिट सेंटर एक लाब केंद्र नवसाइक क्रिया कलाब का वह भाग है जो आगम तथा व्याइद दोनों के लिए उत्तरदाई है तथा कार के किसी भाग विसेश का लाब प्रिकट करता है लाब केंद्रों को अधिनस्त कर्मचारियों में अधिकार समर्पन हेतु तथा उनकी निस्पत्ति के मुल्यांकन हेतु बनाया जाता है ठीक है दोस्तों अब अगला है आपकी है लागत केंद्र वा लाब केंद्र में अं अंग से संबंदित होता है जो आगम वा व्याय दोनों के प्रति उत्तरदाई है ठीक है दूस्तों दूसरे पॉइंट है लागत के इंद्रों की रचना लागत के लिखांकन वा नियंत्रन की सुविधा को ध्यान में रख कर की जाती है जबकि लाप केंद्रों का निर्माण का करन के कारण होता है तीसरा पॉइंट है लागत केंद्र लाप केंद्रों की तरह स्वायत सासी नहीं होते हैं ठीक है दोस्तों और आगे है अगला चलते हैं अगला प्रेशन है आपका चालू कार पर संचिप्त टिपड़ी लिखिए राइट सौट नोट और वर्क इन प्रो निरमेत माल को चालू कार कहा जाता यानि की वर्क इन प्रूड़ेश ठीक है चालू कारकर मुल्यअक्त एक कठिन कार रहे क्योंकि इसमें वर्ष्टू की इकाईयां निर्माल की विभिन अवर्ष्थाओं में रहती है और हो सकता है कि कुछ इकाईयां तो अभी उत्पाद प्रिक्रियाओं में सम्मेलित की गई हो जबकि कुछ एकाययों पर उत्पादन प्रिक्रिया लगबग समाफ्त होने वाली हो ठीक है दूस्तु तो चालुकार का मुल्यांकर मुक्षिता दो प्रकार से किया जा सकता है पहला है दोस्तो वार्षत्विक आदार पर ठीक है और ए वह हेडिंग है आपकी तुल्ल उत्पादन के अधार पर ठीक है और एक्वाइलेंट प्रोडक्शन बेसिस इस विदी के अंतरगत अनुसार अर्द निर्मित एकाईयों को पूर्ण निर्मित एकाईयों के तुल्ल परिवर्तित करके चालू कार को पूर्ण एकाईयों की एकाईयां एकाई का लागत रुपए दस है तो दो सो अर्द निर्मित एकाईयों का मूल लियंकन चालिस गुणे दो सो गुणे दस बरबटे सो बराबर अस आठ सो होगा ठीक है दोस्तों तो यह इसका है आंसर आप समझ गया होंगे आगे चलते हैं अगला प्रेशन है लेखो का मिलान करना अतिन्त अवस्यक होता है इसका नमाधान विबनलपत्र इस प्रिकार बना जाता है ताकि दोनों लेखो के परणामों में अंतर डालने वाले कारण प्रिकार्ट हो जाएं तथा उन कारणों से संबंदित धन्रासी का समयोजन करके दोनों का मिलान हो सके मिलान होने पर ही लागत लेखो एवं वित्ती लेखो की सुद्धता को जाना जा सकता है यद तथा लागत लेखो लेखा पूर्ण माने जा सकते हैं इसके मिलान के उद्देश सिन्निम लिखित होते हैं पहला दोस्तों आपका हेडिंग दिया हुआ है अंतर के कानलों का इस पश्टी करना करना तो दूसरा पॉइंट आपका यहां पहेडिंग दी हुआ है बहतर सहयोग एवं समंजस से स्थापित करना इस्टैबलिसमेंट आफ बैटर को ओप्रेशन एंड को ओडिनेशन ठीका दस्तों वित्ती लेखो तथा लागत लेखो का मिलान करने का उद्देश से लेखांकन विभाग के वित्ती एवं लागत सेंक्सन की गती विदियों में अधिक सामांजस से एवं सहयोग इस्थापित करना होता है ठीकर दोस्तों आगे चलते हैं आगे दोस्तों अब आपका तीसरा पॉइंट पढ़ना हैं को दो पढ़ती हैं आप तीसरा हेडिंग है आपका लागत लेखो की विस्वनीता को जानना टू नो दर रिलाइबिल्टी आफ कॉस्ट अकाउंट्स ठीक है दोस्तों लागत निर्धारल तथा लागत नियंत्रल सुद्धिता प बिलान का उद्धेश लागत लेखों में पून्ट पून्टा लाना भी होता है ठीक है दोस्तों अगला प्रेशन है आपका मेवरेंडम समधान खाता क्या है वाइटेज मेवरेंडम री कॉन्सिलियेशन स्टेटमेंट समधान विबरान पत्र काहिसे त्यार करने की विधी म method of memorandum re-conciliation statement लागत लेखा के लाव और वित्ती लेखो के लाभों में अंतर के कार्णों का पता लगा लेने के बाद उसका समधान निम लिखे दो विदियों में से किसी एक विदी का प्रियोग करके समधान किया या सकता है तो पहला है लाव समाधान विबनल पत्र गाता तो पहले हैं आपके दियो यह लाव समाधान विबनल पत्र प्रॉफिक Bene को डूर करने के लिए समाधान पत्र के समान ही त्यार किया जाता है ठीक है दोस्तों और अगला है किये समारktionों रॉकानसीलियेशन एकॉंट दोस्तों और यहागी चलते हैं प्रचाला ने अब आपके सामने Howers ऐसको हम प्रचाला का बहुत द्यान से देखिएगा और बहुत ही इंपॉट इंप नहीं विर आंटेको शुम्राइव को संज़ाइए वाट काया सब्सक्स परना नक करणते लाका पर्लिक हां सब्सक्या its nature objectives scope and limitations ठीक है दोस्तों लागत लेखे क्या है इनका त्यार करना एक बड़े उत्पादन संस्ता को किस प्रिकार सहायता करता है ठीक है दोस्तों यह आपका अगला प्रेशन इस तरीके से बन सकता है तो हम सबको पढ़के जाएंगे अगला प्रेशन आपका जो इसी से बनता है दोस्तों यह पूरा एक ही प्रेशन आपका लेकिन इस तरीके से आपका इनमें से कोई भी एक ठोटा के रख सकता है इध्यान दीजेगा लागत लेखांकन कार्त प्रकती तथा सीमाओ का विवेचन कीजिए वित्ती लेखांकन की तुलना में लागत लेखांकन किस प्रिकार उप्योगी है डिसकस्ट दा मीनिंग नेचर एंड लिमिटेशन आफ कॉस्ट अकॉंटिंग हाव इज इट हाव इज कॉस्ट अकॉंटिंग यूज फूल एज कंपेर टू फैनेल सियन अकॉंटिंग ठीकर दूस्तों अब इसको तथा कारियों को दर्साने के लिए इस वक्तव का विबेचन कीजिए आगे चलते हैं अगला आपका है तो एक गोड़ सिंस्टम आफ कॉस्टिंग सर्विस सेज एज ए मीन्स आफ कंट्रोल ओवर एक्स्पेंडीचर्स एंड हैल्स टू सिक्योर एकोनॉमी इन मैक मैनुफे है कि एक अच्छी लागत प्रणाली प्रवंद को के लिए मुल देन है इस कथन की सहमती में मुख्य बिंदों का वर्लन कीजिए इट हैज बीन सैट डैट गुड़ कॉस्टिंग सिस्टम एज अन वैलुएबल एड़ टू मेनेजमेंट नुमेरेट दा मेंट और पॉइंट अगला प्रशन आपका एक निर्माली संसा के लागत लेखो का रख रखाओ किस प्रकार सहायक है वाट आर कॉस्ट अकॉस्ट मैनर दा मेंटेंस आप कॉस्ट अकॉस्ट अकॉंट इन हेल्पूल टू ए कंट्रक्शन कंपनी ठीक दोस्तों लागत लेखांकन से आप क्या अब आपके सामने प्रेश्ण आपका जो है सारे पढ़ लिए हमाने आपके सामने आंसर क्यों चलते हैं तो आपका सामने देखिए लागर लेखंकन का अर्दिवं परिवांसा लिखा हुआ है यह देखिए और यहां पर लिखा हुए मीनिंग डेफिनेशन आप कॉस्ट अक पढ़े काहता है कि उसके उत्पादन की लागत अन्य उत्पादकों की तुन्ला में काम आए जिससे इस प्रितिसपर्दा के यूग में सफलता प्राप्त कर सकें इस हेतू लागत लेखंकन महत्यपूर्ण भूमी का निभाता है आगे है लागत लेखंकन का ही एक भाग है लागत लिखंकन का अर्थ वस्तू के निरमाद पर होने वाले वैयों का इस प्रकार वर्गी करन विभाजन करता है जिससे उत्पादित वस्तू या सेवा की प्रती इकाई लागत ग्याद किजा सके तथा प्रबंद को व्यवसाइक नीतियों के निरमाद है तू अवस्यक आक दी है जिसके अंतरगत किसी वस्तु को त्यार करने या किसी कार को करने में कितनी सामगरी ततस्रम लगा है इनका हिसाप लिखना लिखा जाता है ठीक है दोस्तों और आगे दूसरे प्रोबेसर्स का नाम दिया हुआ है कि वाल्टर डबल्यू बिक के अनुसार लागत लेखा बैवों का एक ऐसा विश्लेशन एवं वर्गी करने हैं जिसमें कि उत्पादन की विशेश इकाई की कुल लागत सुद्धिता पूर्वग ज्यांत हो सके और साथ ही यह भी ज्यांत हो सके कि वह कुल लागत किस प्रकार प्राप्त हुई है ठीक है दोस्तों आगे है आपका पहरार गुफ्ता कि लागत लेखानकं लेखो की एक ऐसी परिणाली जिसके द्वारा व्यवों का विश्याजन इस प्रकार किया जाता है कि अपकारहर है लागत के अचित सुद्धिता के साथ जानी और प्रसासकों के मार्ग दर्शन एवं उनके प्रबंद कार्रेगी सुविधा की दर्ष्टी से समुचित और व्यवस्तित आंकले प्रस्तित करने हेतु व्यों का वर्गी करन लेखा और उपयुक्त बटवारा करने से है ठीक है दोस्तों अब आपका अगला जो है पॉइंट वह लागत लेखांकन की प्रगती नेचर आप कॉस्टिंग कॉस्ट अकाउंटिंग ठीक है दोस्तों तो लागत लेखांकन की प्रगती को निमने प्रिकार स्पष्ट किया जा सकता है तो इसका पहला पॉइंट जो है को है लागत लेखांकन द्वारा हिसाब इस प्रिकार रखा जाता है ताकि निर्मित वस्तु की कुल लागत की प्रति इकाई लागत ग्यानत हो सकते हैं ठीक है और दूसरा पॉइंट है आपका लागत लेखे प्रति इकाई लागत केवल कारपूर्ण होने पर ही पिदरसित नहीं करते हैं बल्कि उत्पादन की विभिन अवस्था पर ही निमानुसार किया जाता ठीक है और चाथा पॉइंट है लागत लेखे विज्ञान तदा कला दोनों हैं क्योंकि लागत लेखा के निश्चित उद्देश एवं लच्छ होते हैं और इनकी पूर्ति के लिए निमत लेखे किये जाते हैं साथ ही उन विदियों का भी अ इस्थाना पंड ना होकर एक सहयक पद्दती है ठीक है और छेटमाप पॉइंट है लागत लेखांकन के अंतरगत समगरी स्रम तदा व्यों का विश्तरत ब्योरा रखा जाता है जिससे व्यप्रबंदक इन पर इन पर भली प्रिकार नेंतरन रख सकता ठीक है साथी स्रम की क अब आगे है दोस्तों आपकी heading जो दी हुई है वो लागत लेखंगन को देश से की विशा में दी हुई है objectives of cost accounting ठीक है लागत लेखंगन के मुख्ष देश निमने पर कारें पहला पॉइंट आपका दिया हुई है लागत लेखो का मुख को देश किसी संस्रा द्वारा उत्पादे वर्स्तु या सेवा की कुल लागत तत्र प्रतेक एकाई की लागत ग्याद करना है जिससे मूल निर्धारन में सुविधा हो सकी ठीक है दूस्तों दूसरा पॉइंट है लेखे की सहाइथा से पिछले वर्सों में तुन्ना करके समग्री रूप में हुने वाले छए का ज्ञान हो जाता ठीक है जिसे दूर करने की आवश्यक प्रतर प्रयत्र कियी जा सकते हैं ताकि लागत पर उचित ने इनतरन इस्थापित कि आ जा सकते हैं ठीक है दोस्तों और आगे च्वूद्हा पॉइंट है लागत लेखे द्वारा दूसरे उद्योगों को प्रमालिक लागत का ज्ञान होता रहता है जिससे अपने उद्योग की लागत अधिक होने पर उसके कांड़ों का सही उचेत ज्यान हो सकेगा ठीका दोस्तों पाँच्वा पॉइंट है लागत लेखे द्वारा आकड़े उपलब्द हो जाते हैं जिनकी सहाइता से व्यापारिक नीती निर्धार्ण की जाती है ठीक है जो वर्स्तु भविस्थ में उत्पन होने वाली है उसकी लागत का ज्यान लागत लेखे द्वारा ही हो सकता है आगे चलते हैं दोस्तों और सा आठों पॉइंट है आपका यदि किसी समय वस्तु की मांग अधिक है तो लागत लेखे की सहायता से लाप का प्तिसद बढ़ा कर उसका मूल अधिक रखा जा सकता है ता अधिक्तम लाप राप्त किया जा सकता है ठीक है दोस्तों और आगे अगली है आपकी लागत लेखां संबंकन का छेत्र काफी विश्तृत है इसका प्रमुक कारण यह है कि लागत लाब यहां आय संबंदी समंग किसी ना किसी रूप से सभी संस्ताओं जैसे निर्माडी व्यपारिक खनन परिवहन उपकरम परिवहन उपकरम और सार्वजनिक उपयोगी वित्ती संस्ताइं ए जैसे नगरपालिका अस्पदाल विश्व विद्याला आदी में एकत्र किया जाते हैं जिसके अधार पर ना केवल निर्मित वस्तूहों एवं सेवाओं की लागतों को ज्यात कि बल्कि भावि विजनाओं ओवं कारक्रमों का नियंधालना किया जाता है ठीक तो शाथ सेवा की लाब दायकता का विशलेशन और दूसरा है प्रतेग विभाग की लाब दायकता का विशलेशन और तीसरा है प्रतेग वस्तु की लागत की प्राक्रतिक विशलेशन और चौता है प्रतेग वस्तु एवं सेवा के मूले निर्धारन में सहायता ठीके दूस्तों आगे चलते हैं आगे दोस्तों आपका है कि पांचमां इस तर्में परिवर्तन के प्रभागों का शट्मां है बास्त्तिविक लागत एवं प्रमाप लागत में अंतर के कार्णों की व्याक्या साथ है कर्वचारियों एवं विभागों की कार्छमता बढ़ाने में साहिता और functions of cost accounting लागत लिखांकन एक हितैसी मित्र की भाती लागत लेखा उत्पात को या विवपारियों का पत्पिदर्शन करता है अर्थात किसी भी राष्ट की आर्थिक और धोगिक एवं व्यावसायक प्यवर्स्था को मजबूत बनाने में महत्य पूर्ण भूमिका निभाता है लागत लेखांकन के प्रमुख्यकार नियम्ने लिखेत हैं पहला है दोस्तों उत्पाधित वश्थूों का सही वेसलेशन एवं वर्गी करना ठीक है और दूसरा है किसी वर्ष्थू कार्वधी के निर्मार की कुल लागत ज्याद करना तथा प्रति एकाई लागत ज्याद करना और चौता है मसीनों प्रवंद कर्मचारियों की कार्चमता बनाए रखना तथा उसमें ब्रद्धी करना और आगे हैं दोस्तों आपका पांचवां हैं निर्माताओं का मित्र ठीक है दार्शनिक एवं गुरु की भाति मांग एसन करना और छटवां हैं आपका उत्पात को उत्पादर करने में सहायता प्र दान करना सात्वाँ हैं या पारिक हिसाब किताब की रख्मों तथा लागत लिखों की तुलना सरल एवं संबाव बनाना आटवाँ हैं मूझने निर्धारित करने के लिए सूचनाय प्रदान करना और नौमा है विभिन की तुलनातमक ल लाब advantages of cost accounting लागत लिखांकन के लाबों को निम्न प्रकारिश पष्ट किया जा सकता है पहला है वेडिंग के तौर पर दिया हुआ है उचित बिक्री मूलने का मूले निधारण में लागत का ज्यान आवस्य होता है लागत में लाब का उचित पर तीसाद जोड़कर बिक्री मूले निधारित किया जा सकता है ठीक है दूस्तों और दूसरी हैडिंग दी हुए प्रमाप लागत से तुलना ठीक है आगे देखते हैं इसको दिया हुआ यहा नियतना होने से विभिन विवाग Не यह को नियांथित डिया जाता है अनको कम करने के प्रियतन किये जाते हैं कम लागत होने से उतपादक को लाव होता है और चौती हैडिंग है आपकी भावी नीती के निर्धार ye hypocrite एधिक से अधिक लाब ने चाहेता है लागत लिखंकन क से उन विभागों की जानकारी सहज हो जाती है जिससे हानी होती है अता भविस्य के बारे में लाब बढ़ाने की दर्ष्टी से नीती निर्धाल में इसे सहायता मिलती ठीक है तो आगे है पांचु एडिंग आपकी विक्रेताओं की कारकुसलता का ज्यान विभिन से विभिन विभागों द्वारा आमंत्रित टेंडरों का मुल्य आसानी से ज्यान किया सकता है जिससे आदेश प्राप्त करने में सुधा रहती है अब सात्वी हेडिंग है आपकी उत्पादन लागत का ज्यान लागत लिख हंकन की सहायता से उत्पादक को वस्तु या सिव वाकी पृति का लागत का ज्यान हो जाता है साथ यह भी घ्यान हो जाता है कि उस लागत में उत्पादन लागत के तक सीमा तक सामेलम ठीक दोस्तों अगय आगला पॉइंट आठेम हेडिक है वह उत्पादन तरन singular में सहायता अब अत्ति काल के समय जब मुल्यों में अत्यधिक उतार चलाव हो रहे हो तो ऐसी दसा में लागत लेखांकन भविश्य के लिए लावप्रत नीति नेधारण करने में साहिता करते हैं ठीक है दोस्तों अब आपका मुख जो हैडिंग है अगली वो हैगी अपकी लागत लेखांकन की सीमाएं लिमि लिमाट लेखंकन सभी व्यवष्य वियेव के लिए एक समान विदी का अभाव पायएं जाता और तीसरा पोंट है लागत लेखंकन अपनाने के लिए अनेक की परिकार की आवसकता को फूरा करना पड़ता है ठीक है और चत्फषा पॉइंट है लागत लेखां कन में आप धर यह का वास्त्री नहीं होता बल्की अनुमाने की होता ठीक है ठीक है तो फैल्ट है लागत लेखंकन एक खर्णाली यह है ठीक है अब दोस्तों यह आपका जो पहला जो मैंने आपको कोश्चन जो पढ़के बदाए था वो पूरा यहां से कंप्लीट हो चुका है अब हम लोग मतला यानि कि आपके लिए पहला कोश्चन में जो दो कोश्चन लाउंक के लाए था यानि दीर गुत्री उसमें से एक संट्रिशmp l tutaj है कि दोस्तों दूस्तों दूसरा इंद्र समें कि आपको कई सारे कोश्चन को मिलते हैं आप आप मने कभीजattend देखा होगा तो इन में से कोई भी कोश्चन उठाग सकता है उसका आंसर मैं आपको को आगे पढ़के तो बताऊंगा ही तो इन में से मतलब कि कोई उठा सकता है जैसे कि आपको सामने भी लिखे हुए दूसरा अगला पढ़ते हैं उपरी व्याओं का कार्या नुसार परिवर्तन सीलता नुसार वर्गी करन कीजिए क्लासिफाइदा ओवर हैड अकॉर्डिंग और अगला प्रशन है आपका उपरी व्याओं से क्या अभी प्राय है कार खाना कार्याला तर्था विक्रय व्याओं को उधारना देकर समझाईए वाट इज मीन्ट बाई ओवर हैड एक्प्रेंट फैक्टरी ऑफिस एंड शैलिंग ओवर हैड विट इल्यूस्ट्रेक्शन ठीक है तो दोस्तों आगे इसका जो उत्तर है इसको पढ़ लेते हैं उपरी व्याओं का अर्थेवं परिवासा है मीनिंग एंड डेफिनेशन ऑफ वह व्याओं जिनका जिसका किसी विशेश उत्पादन पर परति इकाईव पितरन नहीं किया सकता है वरन परतेगं उत्पादन पर अभिभाजन या सन्विलियन किया जाता है उपर्यवे गलाता है दूसरे सब्परिवयाओं मे कह सकते हैं हैं और उपरिवयाओं का योग है तीक है उपरी व्यायों का अभी प्राय यह दोस्तों यहां कुछ प्रोफेसर्स के नाम के दिया हुआ है जिन्होंने अपनी डिफिनेशन दी हुए उसको पढ़ लेते हैं यहां लिखा हुए डबलू डबलू बिक के अनुसार उपरी व्याय का अभी प्राय उत्पादन पर किये को उपरी कहते हैं यह किसने बोला है आई सी डबलू ए लंदन के अनुसार है ठीक है तो आगे चलते हैं उपरी व्यायों का वरगी करन तो यह क्लासिफिकेशन और वरहट उपरी व्यायों को निम्न लिखेत आधारों पर वरगी करत किया जा सकता है तो पहला आपका दिया ह कारे के संचालन एवं नियंतरन हेतु किये जाते हैं कार खाना उपरी व्यायों में निम्न व्याय सामिल किये जाते हैं पहला कार खाने के भवन का किराया दूसरा है कार खाने की मसीनों तथा प्लाटो पर भिरास तीसरा है कार खाने के फोर मैं तथा अन्य निरिच्छकों क प्रवंदक कवेतन पांचवा हैं कार खाने में प्रकास तथा सक्ती परव्याय और छटवाय मसीन का तेल वा सफाई व्याय आगे चलते हैं तो अगला पॉइंट है का रियाल है और प्रसासन उपरीवे फिर शामिल होते हैं पहला है कार्वेंचारियों का रिया दूसरा है कार्याले भावन का हिरास्त मरमत किराया तथा तीसरा है आपका कार्याले की छपाई तथा इस्टेशनरी वे और चौधा आएगा डांक वे तथा टेली फोन वे और पांच्वान कानूनी वे ठीक है तो अगले आपका है जो आपका सी नंबर वो दिये हुए विक्र के संबंद में किये जाते हैं शूक जह कहलाते हैं यह न्यायाषर सादोरा नमने का वे तछूट है तो यह जो निर्मित माल को ग्रहांकों तक पहुंचाने के लिए किये जाते हैं यह निम्न है पहला है सुपूर्दगी एवं गाड़ियों के रख रखाओ आदी के समझते हैं ठीक है आगे चलते हैं दूसरा है विक्रे माल की ढुलाई तीसरा है गोदाम व्याय किराया मरमत र पैकेज विवाग के मद्द पैक पैकिंग समग्री पैकिंग कर्मिचारियों का वेतन आदी ठीक है तुस्तों आगे चलते हैं तत्व अनुसरा वर्गी करन अभी हमने फश्ट पढ़ा था वहां सेकेंड में आ तरुन वर्गी करन तो तत्तों के आधार पर उपरी व्यों को को तीन प्रियोंक भागों में विभक्त किया जाता है पहला है आप प्रितच्य सामग्री वह सामग्री जिसकी लागत को किसी विशेश उपकार पर प्रितच्य रूप से नहीं डाला जा सकता बलकि जिसका अनेक उपकार्यों को प्रात होता है आप प्रितच्य सामग्री की ला सकती है किंतु वित्रित नहीं किया जा सकती ठीक है और बी पॉइंट है आपका जो दिये हुआ है दूसरा आप प्रितर्च स्रम ऐसी स्रम लागत जो किसी विसेश कार या उपकार पर प्रितर्च रूप से नहीं डाली जा सकती है बलकि उसका लाव अनेक कार्यों उपकार्यो द्वारा समेलियत की जा सकती है किंतू वितुरित नहीं की सकती ठीक है दोसतों और आगे हैं सिए आप प्रितच्च व्याय है व्याय इस समस्ति व्याय है जो किसी start है उपकार या उत्पादं सम्मध्य सम्मंधित ना होकर कार खाना की समझत उत्पादन या अनेक कार्यों से संबंदित होते हैं इस प्रिकार अप्रितच्छ व्याओं का लाव एक से अधिक लागत किंद्रों या इकाईयों को प्राप्त होता है ठीक है उधारन के लिए एक विसेशक को बुला कर सभी भागों की मसीने ठीक कराई जाएं तो विसेशक को दिया गया पारिस सिनमिक भी आपर तच्छ व्याय होगा ठीक है जोस्तों तीसरा पॉइंट यहां पर दिया हुआ है थर्ड जो दिया हुआ वह परिवर्ग शीलव्याय के अधार पर वर्गी करना सभी वियाओं की प्रकरटी एक शीन होती कुछ आ से शीयर रहते हैं कुछ वह एक अनद टु परांतं परिवर्ग्तं सील हो जाते हैं तтора है इसे वह अजर्ञ को सद्षय कि प्रकरति शीर चिज्च रहते है सब् परिवयाई वे उपरिवयाई जो उत्पादन मात्रा में परिवर्तन होने पर घटने या बढ़ने पर भी परिवर्त रहते हैं अर्थात जो उपरिवयाई उत्पादन मात्रा की बद्धे के साथ बढ़ते नहीं हैं अथ्वा कमी के साथ कम नहीं होते बलकि सिदैव के प्रमुक उधारन हैं और आपका बी पॉइंट जो हैडिंग है आपकी बी की वो दिये हुआ परिवर्तन सीलो पर विया ठीक अभी इस थाई पढ़े थे हम लोग ने तो इन व्याओं की कुल रासी उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन के साथ साथ परिवर्तित होती रहती है इन व्याओं की कुल रासी भी बलती है तथा जैसे जैसे उत्पादन घटता है इनकी कुल रासी भी घटती है यह उत्पादन मात्रा के साथ परिवर्तित होते हैं इन व्याओं की प्रमुक विसेश्ता यह है कि यह व्याओं प्रति एकाई परिवर्तित रहते हैं कुछ परिव्याय उत्पादन की मात्रा के साथ साथ घटे बढ़ते रहते हैं प्रिवर्तन होने के साथ साथ परिवर्तित तो होते हैं तो उत्पादन या विक्रे के एक निष्चित अवधी तक इस्थे रहते हैं कि उसके बाद ये उत्पादन की व्रधी या कमी के साथ साथ परिवर्तित होते रहते हैं यह परिवर्तन अनुपातिक या किसी अन अनुपात में हो सकता है इस परकार से यह उपर वियाय ना तो फूर्ले शुरूप से परिवर्टन सील होते हैं ठीक है तो दोस्तों देखिए यहां तक आपका पूरा पार्ट था यहां तक आपकी वीडियो का एंड होता है और जो भी में पास कंटेंट था मैं आपके लिए यहां पे आपको मैं दस दस लगूत त्री पैसन और दो लांग कोश्चन यानि की दीर अब को बता हैं और यह बहुत ही इंपोर्टन अगर आपने वीडियो को लाश्ट तक देखा है और आप इसको अच्छे से पढ़के याद करके जाएंगे तो आपका पेपर डिफिनिटली बहुत ही अच्छा जाएगा और आप मतलब पास तो अंडेट परसन हो जाएंगा अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आप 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 आपको वीडियो आगया और देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं अगर किसी टॉपिक क्या आपको वीडियो चाहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे ताकि आपको आने वाली वीडियो को सबसे पहले देख सकें तो दोस्तों इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल पर बने रहें सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने दोस्तों साथ भी सेर करें घर परिवार के साथ यदि कोई फैमिली में आपको कोई बीकाउम का स्टूडेंट हो तो उस तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार अपने ख्याल लखें बाइगा